तो यहाँ पे हमने पहली कैटेगरी ख़त्म कर ली है जिसमें आप जितना एक्सपेंस करते हो उतना टैक्स फ्री होता है, बाकी का टैक्सेबल होता है। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं दूसरी कैटेगरी, सेक्शन 10 14 2। इसमें क्या होता है ना, आपको जो एग्जेम्पशन का अमाउंट है, जितना एग्जेम्पशन का अमाउंट है वो पहले से फिक्स्ड होता है। आपने कितना भी खर्चा किया हो, गवर्नमेंट ने लिमिट स्पेसिफाई करके रखी है कि एग्जेम्पशन कितना होगा। अब हम उनको समझ रहे हैं। सारे आपको याद नहीं करना, इवन ज़्यादातर आपको याद नहीं करना है, जो तीन चार इंपॉर्टेंट होंगे वो हम मार्क करके उनको अच्छे से याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो फर्स्ट कैटेगरी तो आपको क्लियर होगी। आप भले ही एक बार एग्जांपल देख लीजिए। छत्तीस हज़ार रुपये अलाउंस के मिले थे, बत्तीस हज़ार एक्चुअल स्पेंड हुए, चार हज़ार रुपये टैक्सेबल। फोर्टी थाउजेंड मिले थे, फोर्टी वन थाउजेंड खर्चा हो गए, तो टैक्सेबल कुछ भी नहीं। इसी प्रकार से सेम एग्जाम्पल है, जितना एक्सपेंस होगा उतना आपका टैक्स फ्री हो जाएगा। अब दूसरी कैटेगरी, इसके अंदर आपको अलाउंसेस के अंदर एग्जेम्पशन का अमाउंट फिक्स है कि आपका एक्चुअल एक्सपेंस कितना भी हो, अगर आपको अलाउंस मिला है तो उसमें इतना जो स्पेसिफाइड अमाउंट है वो आपका टैक्स फ्री होगा, बचा वो पूरा टैक्सेबल होगा, आपका कितना भी एक्चुअल expenditure हुआ हो। पहला है any special compensatory allowance in the nature of specified compensatory allowance, ठीक है। कोई भी स्पेशल कंपेंसेटरी अलाउंस मिलेगा हिली एरिया में पोस्टिंग के लिए, या फिर कोई high altitude allowance, uncongenial climate allowance, या फिर snow bound area allowance, avalanche allowance. Good, देखिए, any special compensatory allowance in the nature of special compensatory hilly area allowance. देखिए जो फर्स्ट है वो है हिली एरियाज के लिए, या फिर अगर मैं बोलूँ तो हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज के लिए। ऑल्टीट्यूड पता है ना आपको, आ, मान लेते हैं कि अगर कोई भी अगर माउंटेन है तो इनकी जो हाइट होती है उसको ऑल्टीट्यूड बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे देश के अंदर अगर हम देखें तो हिमाचल प्रदेश आपको पता है कि ये हिली एरिया है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, उसके अलावा जम्मू एंड कश्मीर है, ये हिली एरियाज है देश के अंदर। अब मान लेते हैं हिमाचल प्रदेश के ऊपर किसी की पोस्टिंग हुई है हिमाचल प्रदेश में, या फिर उत्तराखंड के अंदर किसी एम्प्लॉय की पोस्टिंग हुई है किसी भी काम से, आसाम का एक हिली एरिया है, आसाम का कोई भी हिली एरिया या फिर एक हाई ऑल्टीट्यूड एरिया है, काफ़ी ऊंचाई पर है, जहाँ पर एक टी कंपनी के अंदर अपने एक मैनेजर को पोस्ट किया है। टी कंपनी ने अपने मैनेजर को पोस्ट किया है किसी हाई ऑल्टीट्यूड रीजन में। अब जो हिली एरियाज होते हैं वहाँ पर अलाउंस क्यों देना स्पेशल? क्योंकि जो जनरल फैसिलिटीज़ आपको दूसरे शहरों में मिलेगी वो कई फैसिलिटीज़ आपको हिली एरियाज़ में, हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज़ में नहीं मिलती। जैसे फॉर एग्जांपल जो नंबर ऑफ शॉप्स होती हैं, जो दूसरे अमेनिटीज़ होती हैं, वो आपको हिली एरियाज़ में कम मिलती है क्योंकि वहाँ पर आना जाना मुश्किल होता है। आप जैसे देखोगे कि कोई भी अगर प्लेन एरिया है वहाँ पर बिल्डिंग्स बनाना, रोड्स कंस्ट्रक्ट करना, ये सब आसान होता है। बट जो पहाड़ी एरियाज़ है वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना मुश्किल होता है। तो आपको जनरली हिली एरियाज़ के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर कम मिलेगा बजाय दूसरी जगहों के। अब इंफ्रास्ट्रक्चर कम है तो जो जनरल फैसिलिटीज़ आपको दूसरी जगहों पर मिलेगी हिली एरियाज़ के अंदर कम मिलती है। तो उसी का एक तरह से कंपनसेशन के तौर पर कोई अलाउंस दे रही कंपनी। जैसे मैनेजर मान लो अभी तक मुंबई के अंदर पोस्टेड था, तो मुंबई के अंदर उनको एक अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग मिल रहा था। आपने मुंबई से हटाकर उनको एक किसी पहाड़ी एरिया के अंदर भेज दिया, पोस्टिंग कर दी, तो वहाँ पर जो उनको प्रॉब्लम्स होगी, वहाँ पर जो फैसिलिटीज़ में कमी आएंगी, उसके एज ए कंपनसेशन अगर कोई अलाउंस मिल रहा है तो वो हिली एरिया अलाउंस बोलेंगे या हाई अल्टीट्यूड एरिया अलाउंस बोलेंगे, तो इसलिए ये सब मिलता है। ठीक है, तो अब उसके अंदर जो स्पेसिफाइड लिमिट है एग्जेम्पशन की वो है 800 या 300 रुपये लोकेशन के हिसाब से। अब इतने डिटेल के अंदर हम नहीं जाएंगे। गवर्नमेंट ने कुछ एरियाज़ को स्पेसिफाई करके रखा है कि इस स्टेट के अंदर इस जगह पर अगर आपकी पोस्टिंग होती है तो आपको 800 रुपये पर महीना टैक्स फ्री होगा। ठीक है, मान लेते हैं जो मैनेजर है इनको जो अलाउंस मिल रहा है, इनको जो अलाउंस मिल रहा है वो है 1500 रुपये पर मंथ फॉर एग्जांपल। अब आज के टाइम पे इतना कम अमाउंट का कोई मतलब नहीं है, बट ये जो आपकी लिमिट्स हैं, ये लिमिट्स आपकी स्पेसिफाइड हुई थी नाइनटीन एटीज़ में, नाइनटीन नाइन्टीज़ में। उस समय 800-300 रुपये बहुत बड़ा अमाउंट था, उसके बाद सरकार ने बदला ही नहीं अमाउंट। वो 800 रुपये जो इतने टाइम 20-25 साल पहले स्पेसिफाइड था वो आज तक चला आ रहा है। तो इसी का एग्जांपल अगर देखें तो 1500 रुपये पर मंथ का अलाउंस मिल रहा है, उसमें इनका एक्चुअल खर्चा कितना भी हो 800 रुपये टैक्स फ्री होगा और 700 रुपये टैक्सेबल होगा।
भले जो एक्चुअल expenditure है वो दो हज़ार रुपये हुआ हो, गवर्नमेंट को इससे मतलब नहीं है। गवर्नमेंट ने बोल रखा है कि यहाँ पर आठ सौ रुपये टैक्स फ्री होगा, तो इसके ऊपर जितना भी अमाउंट है पूरा टैक्सेबल है, ठीक है। तो ये जो आठ सौ रुपये, तीन सौ रुपये, आप नीचे भी अगर देखोगे ना तेरह सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये, ये बहुत पुराने अमाउंट है जो एटीज़ में, नाइन्टीज़ में जब ये अमाउंट एक्चुअल में अच्छे खासे अमाउंट माने जाते थे, तब सैलरी से आपके माने तो तीन चार हज़ार रुपये महीने बहुत अच्छी सैलरी मानी जाती थी। ये तब के अमाउंट है। अभी ये अमाउंट इतने ज़्यादा बड़े नहीं दिखते क्योंकि गवर्नमेंट ने तब से लेकर अभी तक इनको रिवाइज ही नहीं किया है। तो अगेन बी आई अलाउंस आपको इतने याद रखने की आवश्यकता नहीं है। फर्स्ट वाला ये आप याद रख लो कि आठ सौ रुपये या तीन सौ रुपये स्पेसिफाइड लोकेशन है। अगर क्वेश्चन आता भी है तो आपको बताया जाएगा कि ये स्पेसिफाइड लोकेशन कौन से वाली कैटेगरी के अंदर फॉल करी है, आठ सौ रुपये कि तीन सौ रुपये। अगर किसी व्यक्ति को सियाचिन के अंदर पोस्ट किया, जनरली आर्मी ही होगी, बाकी उसके अलावा इस जगह पे पोस्टिंग जनरल बिजनेस की नहीं होती है। तो अगेन अगर क्वेश्चन के अंदर आठ सौ रुपये तीन सौ रुपये वाली सिचुएशन आती है तो ये स्पेसिफाई आपको क्वेश्चन में मिलेगा कि आठ सौ रुपये आपका टैक्स फ्री है कि तीन सौ रुपये। और अगर आपका जम्मू कश्मीर में सियाचिन लिखा है तो ये आपको याद रखना है कि सात हज़ार रुपये टैक्स फ्री होगा। बट अगेन इस वाले पॉइंट के ज़्यादा रेलेवेंसी हमारे कोर्स के अंदर नहीं है, ठीक है। दूसरा है बॉर्डर एरिया अलाउंस या रिमोट लोकेलिटी अलाउंस, ये जनरली आर्मी को मिलते हैं। जो बॉर्डर एरिया के अंदर रहते हैं उनको वहाँ पर जो फैसिलिटीज़ बहुत कम मिलती है, तो जो डेली हार्डशिप होती है उनकी, उसके लिए उनको अलाउंस देते हैं। अगेन बहुत छोटा अमाउंट है, तेरह सौ रुपये, ग्यारह सौ रुपये पर मंथ, दो सौ रुपये पर मंथ तक है। तो ये छोटे मोटे अमाउंट है, ये अगर क्वेश्चन में आते भी हैं तो आपको लोकेशन बताएगा क्वेश्चन, क्योंकि लोकेशन के हिसाब से ये अलग अलग अमाउंट है कि तेरह सौ रहेगा कि ग्यारह सौ रहेगा, एक हज़ार पचास, वो लोकेशन के हिसाब से। तो अगेन अगर क्वेश्चन को इतना स्पेसिफाई करना पड़ रहा है आपको तो क्वेश्चन आने की संभावना ही बहुत कम है, ठीक है। अगर क्वेश्चन के अंदर उन्होंने बता दिया कि दो सौ रुपये पर मंथ वाली लोकेशन है, तो इसमें क्वेश्चन के अंदर कोई जान ही नहीं रह जाती, पर दो सौ रुपये आपको माइनस कर लेने, तो इसलिए ऐसा पॉइंट क्वेश्चन में देते ही नहीं है। थर्ड है special compensatory tribal area allowance, इसको याद रख सकते हो। कोई स्पेसिफाइड स्टेट है, जैसे मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, इन एरियाज के अंदर कोई अगर आपको ट्राइबल अलाउंस मिल रहा है ट्राइबल एरिया में रहने के लिए, फॉर एग्जांपल कोई फैक्ट्री का काम है, किसी जगह पर एक फैक्ट्री बन रही है जो ट्राइबल एरिया के अंदर आता है, ट्राइबल यानी जो आदिवासी एरियाज होते हैं, तो जो ट्राइबल एरिया के अंदर अगर आपकी पोस्टिंग हुई है किसी भी काम से, तो वहाँ पे आपको जितने रुपए वहाँ पे देंगे वो उस एरिया में रहने के लिए दो सौ रुपये पर मंथ तक टैक्स फ्री होगा, बाकी टैक्सेबल होगा।
ये तीन आपको समझ में आए? पहला, अगर कोई हिली एरिया के अंदर आपको भेज दिया, कोई बहुत ऊंचाई वाले एरिया के अंदर आपको भेज दिया, तो वहाँ पर आठ सौ रुपये तीन सौ रुपये लोकेशन के हिसाब से टैक्स फ्री हो जाएगा। सियाचिन में भेज दिया तो सात हज़ार रुपये पर मंथ तक income tax नहीं लगेगा जो आपको अलाउंस मिलेगा वहाँ रहने के लिए उस पर। अगर आपको कोई बॉर्डर एरिया में भेजा है, डिफ़िकल्ट एरिया या फिर डिस्टर्ब्ड एरिया, नक्सलाइट से या फिर किसी भी नेचुरल कैलेमिटी से, ऐसा कोई अलाउंस किसी भी व्यक्ति को अगर मिलता है तो वो अगेन लोकेशन के हिसाब से इतना सारा अमाउंट में से तय होगा कि कौन सा अमाउंट टैक्स फ्री होगा, वो लोकेशन देनी पड़ेगी। ये दोनों उतने रेलेवेंट नहीं है हमारे लिए, सिर्फ मतलब आपको पता रहे इसलिए हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। थर्ड है, आपको कोई ट्राइबल एरिया में भेज दिया तो वहाँ पर आपको दो सौ रुपये पर मंथ तक टैक्स फ्री होगा, बाकी टैक्सेबल होगा, ठीक है। अगला है transport allowance. Any allowance granted to an employee working in any transport system to meet his personal expenditure during his duty, ठीक है। देखिए ये वाला जो अलाउंस है ना, ये स्पेसिफिकली मिलता है एम्प्लॉयज़ जो कहाँ काम कर रहे हैं, किसी ट्रांसपोर्ट सिस्टम में। एग्जाम्पल के तौर पे किसी बस की कंपनी में, कोई ट्रैवल कंपनी जो बस के थ्रू ट्रांसपोर्ट करवाती है, टूर एंड ट्रैवल कंपनी में, तो अगर वहाँ पर है या फिर किसी ट्रक को ड्राइव करते हैं, ड्राइवर है ट्रक के, किसी ट्रांसपोर्ट कंपनी में, ट्रांसपोर्ट या किसी लॉजिस्टिक कंपनी के अंदर ड्राइवर है, तो ये एम्प्लॉयज़ को क्या होता है ना, अपने रेगुलर प्लेस से रोज़ बहुत दूर ट्रैवल करना पड़ता है, तो उसके लिए इनको या तो कंपनी डेली अलाउंस दे, या तो कंपनी उनको डेली अलाउंस दे कि वो अगर अपने किसी भी आ, काम से, मान लेते कि इनको आ, इंदौर से लेकर कुछ सामान पहुंचाना है मुंबई, इंदौर से मुंबई इनको कुछ सामान पहुंचाना है, तो ट्रक ड्राइव करके इंदौर से मुंबई गए, तो ये ऑफिस के काम से जा रहे हैं, तो वहाँ पर जो इनको रास्ते में खाने पीने का खर्चा होगा, कहीं पर रुकने का खर्चा होगा, उन सब के लिए कोई पैसा अगर या तो कंपनी डेली अलाउंस में दे दे तो जितना अमाउंट ये एक्चुअल खर्चा करेंगे उतना टैक्स फ्री हो जाएगा। या फिर दूसरा एक रास्ता होता है ट्रांसपोर्ट अलाउंस देने का।
कंपनी इनको ट्रांसपोर्ट अलाउंस भी दे सकती है कि आपको महीने का पंद्रह हज़ार रुपये मिल जाएगा। आप महीने भर में आपकी जितनी भी ट्रिप्स होंगी, कहीं पर भी होंगी, उसमें आपको टोटल पंद्रह हज़ार रुपये खर्च करने के लिए मिल गए। डेली अलाउंस है नहीं, रोज़ का खर्चा दे रही है कंपनी। या फिर अगर महीने का एक पंद्रह हज़ार रुपये एक लमसम अमाउंट दे दिया कि इतने रुपये में आपका वहाँ पे पूरा खर्चा आपको करना है, तो ये आपका ट्रांसपोर्ट अलाउंस हो जाएगा। डेली अलाउंस के अंदर क्या होगा ना, आपका जितना एक्चुअल खर्चा होगा रोज़ के उस पैसे में से, उतना आपको डिडक्शन अलाउ हो जाएगा, एग्जेम्पशन अलाउ हो जाएगा। ट्रांसपोर्ट अलाउंस के अंदर केस दूसरा है। ये किनको मिलता है? ये मिलता है सिर्फ उन्हीं लोगों को जो किसी ट्रांसपोर्ट सिस्टम के अंदर काम कर रहे हैं। डेली अलाउंस इनके अलावा किसी भी दूसरे व्यक्ति को भी मिल सकता है जो किसी भी टूर के लिए अपने नॉर्मल प्लेस ऑफ वर्क से कहीं दूर गया है, ठीक है। तो transport system specifically transport system के एम्प्लॉयज़ के लिए होता है और डेली अलाउंस किसी को भी मिल सकता है। अब कोई ट्रांसपोर्ट वाला व्यक्ति है जिसको अपने पर्सनल खर्चे के लिए कोई पैसे दिए कि वो जहाँ भी ट्रैवल करेगा वहाँ पर उसके जो पर्सनल खर्चे वो निकल जाए, और अगर उसको डेली अलाउंस नहीं मिलता तो उसको कंपनी ट्रांसपोर्ट अलाउंस देगी और उसमें से सत्तर परसेंट अलाउंस टैक्स फ्री होगा up to ten thousand per month. इसको समझते हैं। पंद्रह हज़ार रुपये का इनको महीने का ट्रांसपोर्ट अलाउंस कंपनी ने दे दिया कि पूरे महीने भर में आप जहाँ पर भी जाओगे, जहाँ भी कोई सामान पहुँचाना होगा, आप अपना ट्रक से वहाँ जाओगे, जो भी आपका पर्सनल खर्चा होता है पूरे महीने भर में, उसके लिए कंपनी ने पंद्रह हज़ार रुपये दे दिया आपको। अब इसमें से टैक्स फ्री कितना होगा, एग्जेम्प्ट कितना होगा? एग्जेम्प्ट होगा सेवेंटी परसेंट। एग्जेम्प्ट कितना होगा? Seventy percent up to ten thousand. इसको सिंपल तरीके से समझो। फॉर एग्जांपल जोमेटो है। जोमेटो के हम सबने ऑफर्स देखे जो कूपन मिलते हैं आपको, ये बोलते हैं fifty percent off up to rupees two hundred. देखेंगे आपने ऐसे कूपन जहाँ पर लिखे होते हैं फिफ्टी परसेंट ऑफ है up to rupees two hundred. मान लेते हैं कि आपका जो ऑर्डर का टोटल है, दो अलग अलग ऑर्डर दिए दो लोगों ने, एक का जो ऑर्डर का टोटल है वो आ रहा है तीन सौ रुपये और एक का आ रहा है सात सौ रुपये। दो अलग अलग लोग हैं, तो इनका फिफ्टी परसेंट कितना होता है?
फिफ्टी परसेंट होता है डेढ़ सौ रुपये और इनका होता है साढ़े तीन सौ रुपये। तो मुझे बताओ इनको डिस्काउंट कितना मिलेगा? फिफ्टी परसेंट ऑफ का कंपनी ने बोला है, लेकिन एक कंडीशन बाद में क्या लगा दी, दो सौ रुपये तक के फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। यानी कि इनका जो डिस्काउंट है डेढ़ सौ रुपये आ रहा है, इनको डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा, बट इनका सिंस डिस्काउंट साढ़े तीन सौ हो रहा है तो कंपनी की जो लिमिट है इनको साढ़े तीन सौ ना मिलके दो सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा, क्योंकि पचास परसेंट में दो सौ रुपये के ऊपर जितना भी हो आपको डिस्काउंट दो सौ रुपये तक ही मिलेगा। ठीक है, तो सिंस इनका दो सौ रुपये से कम था तो इनको एक्चुअल मिल गया, और दो सौ रुपये से ज़्यादा था तो इनको दो सौ रुपये का डिस्काउंट मिला। तो अब ये कितना पे करेंगे, ये करेंगे डेढ़ सौ रुपये का पेमेंट और ये करेंगे पाँच सौ रुपये का पेमेंट, क्योंकि इनको दो सौ रुपये का यहाँ पे डिस्काउंट अलाउड होगा। सेम लॉजिक income tax में भी है, same to same logic income tax के अंदर भी है। पंद्रह हज़ार रुपये का ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिला है, इसका सेवेंटी परसेंट कितना आता है, दस हज़ार पाँच सौ। पंद्रह हज़ार का सत्तर परसेंट आ रहा है दस हज़ार पाँच सौ। बट हमारा एक्ट क्या बोल रहा है कि आपको कितना एग्जेम्पशन अलाउड होगा, टेन थाउजेंड पर मंथ। तो आपका माइनस कितना कर सकते हो आप, सिर्फ दस हज़ार ही कर सकते हो, पाँच सौ रुपये का आपको एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। अच्छा, वहीं अगर बारह हज़ार रुपये का अलाउंस मिल रहा होता तो बारह हज़ार का सेवेंटी परसेंट कितना होता है, ये होता है एट्टी फोर हंड्रेड। तो यहाँ पे एट्टी फोर हंड्रेड अलाउंस हो जाता, तो बारह सौ में से एट्टी फोर हंड्रेड हटाने के बाद जो आपके छत्तीस सौ बचते हैं वो छत्तीस सौ रुपये के ऊपर आपको income tax देना पड़ता। ठीक है, तो या तो एक्चुअल या दस हज़ार, दोनों में से जो भी कम हो वो आपको अलाउ हो जाएगा यहाँ पे। अगेन एच आर ए जैसा ही है, सेवेंटी परसेंट निकाल लो, दस हज़ार देख लो, दोनों में से जो कम होगा वो आपका अलाउ हो जाएगा, लोअर ऑफ सेवेंटी परसेंट और टेन थाउजेंड। ठीक है, तो कोई भी ये आपको इतने डिटेल क्वेश्चन में दे रखी होगी कि ट्रांसपोर्ट का, ट्रांसपोर्ट सिस्टम का एम्प्लॉय है, डे, इनको डेली अलाउंस नहीं मिलता और जो अलाउंस मिल रहा है उसका इतना अमाउंट है, टैक्स फ्री अमाउंट निकाल के दो। अगला है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस। अभी तक देखो ये जो फोर्थ नंबर का पॉइंट है ये याद करने जैसा है, इसको आपको याद करना है। अगला चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस और चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंस, ये दो भी आपको याद रखने हैं, ज़रूरी हैं, ये इम्पोर्टेंट है।
अगला है चिल्ड्रन से रिलेटेड। या तो एम्प्लॉयर जो है वो एजुकेशन यानी कि स्कूल फ़ी, ट्यूशन फ़ी, किसी भी चीज़ के लिए आपको एजुकेशन के लिए आपको अलाउंस दे रहे हैं, या फिर जो चिल्ड्रन है उनके हॉस्टल की फ़ीस के लिए। मान लेते हैं कोटा गया है कोई आप एम्प्लॉय का बच्चा कोटा में आईआईटी की तैयारी करने के लिए गया है, वहाँ पे हॉस्टल में रह रहा है, या फिर आ, कोई कॉलेज है शहर के बाहर, उस कॉलेज के हॉस्टल में रह रहे हैं, तो अगर चिल्ड्रन के एजुकेशन में हॉस्टल के ऊपर खर्चा होता है या फिर एजुकेशन फ़ीस के ऊपर खर्चा होता है, उसके लिए भी एम्प्लॉयर कई बार पैसे देते हैं। जो अच्छी बड़ी कंपनीज है जो अपने अच्छे एम्प्लॉयज़ को रिटेन करना चाहती हैं, वो उनको बहुत से बेनिफिट देते हैं, जिसमें चिल्ड्रन एजुकेशन और चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंस भी इंक्लूड होता है कि जो भी आपका चाइल्ड है, अगर वो स्कूल जा रहा है, कॉलेज जा रहा है, कहीं भी जा रहा है ना, तो उसके फ़ीस के लिए कंपनी कुछ पैसा देती है आपको। तो जो हॉस्टल है, हॉस्टल का जो रेंट होता है, उस रेंट के लिए भी कंपनी कई बार पे करती है आपको। तो चिल्ड्रन एजुकेशन और चिल्ड्रन हॉस्टल अलाउंस भी एम्प्लॉय को मिलते हैं उनके बच्चों के लिए, बट ये अलाउड होते हैं अपटू टू चिल्ड्रन। ये अलाउड होते हैं अपटू टू चिल्ड्रन। मान लेते हैं कोई भी एक एम्प्लॉय है जिनके तीन चिल्ड्रन हैं, तो उनको चूज़ करने पड़ेंगे, कोई भी दो चिल्ड्रन के लिए ये एग्जेम्पशन ले सकते हैं। ठीक है, अब कितना एग्जेम्पशन मिलेगा, अगेन वही बाबा आदम के ज़माने के अमाउंट चले आ रहे हैं। एजुकेशन के लिए सौ रुपये पर मंथ टैक्स फ्री है। अब सौ रुपये पर मंथ में आज के टाइम पर नोटबुक इंसान खरीदेगा, उसमें सौ रुपये खर्चा हो जाएंगे। तो सौ रुपये पर मंथ में क्या ही होगा एम्प्लॉय का, बट लिमिट चली आ रही है तो वही चली आ रही है सालों से। तो अगर एम्प्लॉयर ने आपको आप, आपके चिल्ड्रन के एजुकेशन के लिए अमाउंट दिया है, कुछ एजुकेशन के लिए दिया है अगर कुछ, तो सौ रुपये पर मंथ पर चाइल्ड अलाउड है। और अगर हॉस्टल के लिए कोई पैसा दिया है तो वो तीन सौ रुपये, तीन गुना पर मंथ पर चाइल्ड अलाउड है। समझाता हूँ, मिस्टर ए है, इनके तीन चिल्ड्रन हैं, ठीक है, एक्स वाई और जेड, इनके तीन चिल्ड्रन हैं। उनकी एक तो फीस के लिए इनको मिलता है पेमेंट अपनी कंपनी से, प्लस ये तीनों हॉस्टल में रहते हैं तो उनको हॉस्टल के लिए पैसा मिलता है। फीस के लिए इनको मिल रहे हैं एनुअल, साल भर के ठीक है, साल भर में इनको एक्स के लिए मिले पंद्रह हज़ार रुपये, वाई के लिए मिले दस हज़ार रुपये और जेड के लिए मिले बारह हज़ार रुपये। वहीं हॉस्टल में रुकने के लिए इनको बारह हज़ार रुपये मिलते हैं तीनों को। ठीक है, तो ये इनको कंपनी से अपने तीनों बच्चों के रिस्पेक्ट में ये पैसे मिलते हैं। अब इसमें टैक्स फ्री कितना होगा वो हमको देखना है, कितने रुपए को एग्जेम्प्ट करेगी गवर्नमेंट। देखो फीस एग्जेम्प्ट होती है hundred rupee per month per child, यानी कि साल भर के बारह सौ रुपये ये अपने हर चिल्ड्रन के रिस्पेक्ट में एग्जेम्प्ट करा सकते हैं अपटू टू चिल्ड्रन, यानी कि इन तीन में से इनको कोई दो अपने चिल्ड्रन सिलेक्ट करने पड़ेंगे जिनके अमाउंट के लिए ये एग्जेम्पशन ले सकते हैं। तीसरे वाले बच्चे का जो जितना अमाउंट मिला है पूरा टैक्सेबल होगा, तो दो के लिए इनको एग्जेम्पशन मिलेगा। तो अब मुझे बताइए कौन से दो चिल्ड्रन हैं जिनके लिए फ़ीस में अगर अमाउंट कम करवा लिया जाए तो फ़ायदेमंद है। एक्स के ऊपर पंद्रह हज़ार रुपये मिल रहा है, तो एक तो अगर एम्प्लॉय इसमें से बारह सौ रुपये माइनस करवा लेगा तो उसको थोड़ा ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, और दूसरा जेड में बारह हज़ार रुपये। हॉस्टल में कितना अलाउड है? हॉस्टल में है तीन सौ रुपये per month per child up to two children. ठीक है, यानी कि छत्तीस सौ रुपये पर चाइल्ड। अब सिंस इनके तीन चिल्ड्रन हैं तो इनको अगेन दो सिलेक्ट करने पड़ेंगे जिनके अगेंस्ट ये हॉस्टल का जो रेंट है उसका एग्जेम्पशन ले पाए। ठीक है, तो सिंस हॉस्टल तो सेम है, एक्स में इनको फीस का अमाउंट ज़्यादा मिल रहा है तो इसके ऊपर टैक्स फ्री करवा लेंगे तो इनको ज़्यादा फ़ायदा है। अगेन जेड में भी इनको ज़्यादा रुपए मिल रहे हैं, वाई में सिंस ऑलरेडी इनको कम रुपए मिल रहे हैं तो इसके अंदर एग्जेम्पशन लेने से ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। तो ये ले सकते हैं एक्स और वाई के रिस्पेक्ट में एग्जेम्पशन पंद्रह हज़ार रुपये माइनस बारह सौ, ये हो जाएगा फीस का exemption one three eight double zero, और इनमें बारह हज़ार माइनस बारह सौ one zero eight double zero. ठीक है, और सॉरी जेड, यहाँ पे जो वाई है, वाई में जो इनको टेन थाउजेंड मिल रहे हैं, सिंस इनको दो चिल्ड्रन तक ही अलाउड है एग्जेम्पशन, इनका एग्जेम्पशन ज़ीरो होगा तो पूरा बारह दस हज़ार रुपये टैक्सेबल होंगे। ठीक है, तो double zero six four thirty four six hundred इनको टोटल मिले कितने थे?
थर्टी सेवन थाउजेंड, जिसमें से चौबीस सौ रुपये इनके एग्जेम्प्ट हो गए। तो सैंतीस हज़ार में से चौबीस सौ टैक्स फ्री है, बचे हुए अमाउंट पे इनको टैक्स देना है। अब बात आती है हॉस्टल रेंट की। तो एक्स, वाई और जेड, इन तीनों में इनको बारह हज़ार रुपये मिल रहे हैं, जिसमें से ये छत्तीस सौ रुपये का एग्जेम्पशन अपने किन्हीं भी दो चिल्ड्रन के लिए ले सकते हैं। तो टैक्सेबल अमाउंट कितना आ जाएगा, बारह हज़ार में से छत्तीस सौ गए, एट्टी फोर हंड्रेड, पूरे बारह हज़ार और eighty four hundred, twenty eight eight hundred rupee, ये इनका टैक्सेबल हो जाएगा। तो टोटल इनका टैक्सेबल वैल्यू कितनी आई, यहाँ पर से thirty four six hundred plus twenty eight eight hundred, sixty three four hundred, ये इनका टोटल वो वैल्यू है जिसके ऊपर इनको टैक्स लगेगा। और इनको टोटल रुपए मिले कितने थे, thirty seven thousand plus thirty six thousand, seventy three thousand. तो इनको टोटल सेवेंटी थ्री थाउजेंड मिले थे, जिसमें से इनका एग्जेम्पशन हटाने के बाद sixty three four hundred taxable बच रहा है। क्लियर है आपको? तो इस प्रकार से आपको चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस और हॉस्टल अलाउंस की कैलकुलेशन करनी है। Hundred rupee per month per child, यानी कि बारह सौ रुपये साल, और सिर्फ दो चिल्ड्रन तक। तीन हुए तो कोई भी दो सिलेक्ट करने पड़ेंगे जिनके अगेंस्ट एग्जेम्पशन ले सकते हो, जिनमें ज़्यादा अमाउंट दिखे उसमें एग्जेम्पशन ले लेना। अभी हॉस्टल अलाउंस हमने सेम था इसलिए वो दोनों सेम ले लिए। अगर हॉस्टल अलाउंस भी अलग अलग है तो जिनमें दो में ज़्यादा खर्चा हो रहा हॉस्टल पे उनका अलाउंस लेना, ठीक है। जिनमें ज़्यादा आपका अलाउंस मिल रहा होगा तो ज़्यादा अमाउंट टैक्सेबल आपका बच जाएगा कट। तो जिनमें आपको ज़्यादा हॉस्टल अलाउंस मिल रहा है उन दो को सिलेक्ट करना है, ठीक है। अगला कंपेंसेटरी एरिया कोई भी अगर आपको स्पेसिफाइड स्टेट में किसी भी एरिया के अंदर आपको भेजा गया फील्ड एरिया, जैसे cut compensatory field area allowance, compensatory modified field area allowance, ये जो भी अलाउंस मिल रहे हैं ना, ये जनरली ऐसे जगहों पे पोस्टिंग के लिए मिलते हैं जहाँ पर जनरल फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं होती। तो छब्बीस सौ रुपये पर मंथ, हज़ार रुपये पर मंथ, जो फील्ड एरिया अलाउंस आप ऐसा याद रख लो, फील्ड एरिया अलाउंस में छब्बीस सौ और वही मॉडिफाइड होकर हज़ार रुपये हो गया। अगर फील्ड एरिया अलाउंस मिला है तो छब्बीस सौ रुपये पर मंथ टैक्स फ्री है। वही फील्ड एरिया अगर मॉडिफाइड फील्ड एरिया बन गया तो छब्बीस सौ से हज़ार रुपये पे आ जाएगा। ठीक है, उसी के साथ counter insurgency allowance granted to the members of the armed forces in areas away from the permanent location. Generally जहाँ पर पोस्टिंग की जाती है आर्मी की, अगर वहाँ से उनको कहीं और टेम्प्रेरी बेसिस पे पोस्ट किया गया तो उसके लिए उनको जो अलाउंस मिलता है उसमें से thirty nine hundred per month tax free हो जाएगा। याद करना बहुत मुश्किल है इतनी सारी चीज़ें। जो तीन चीज़ें हमने पढ़ी, ट्रांसपोर्ट वाली, चिल्ड्रन एजुकेशन और हॉस्टल एक्सपेंडिचर, ये तीन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इन तीन को सबसे अच्छे से याद कर लेना। ठीक है, ये फोर्थ वाला भी अच्छा है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिल रहा है यानी कि आने जाने के लिए कन्वेंस अलाउंस है अपने घर से अपने ऑफिस तक। मैंने आपको कहा था घर से ऑफिस, ऑफिस से घर हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल है, एक रुपये का एग्जम्पशन नहीं है। यहाँ पर आ गया एक एक्सेप्शन, दो लोग हैं, मिस्टर ए और मिस्टर बी, दोनों को जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस है, दोनों को जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस है वो मिल रहा है four thousand rupee per month. Mister A जो है वो हेल्दी हैं, उनको कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है, बट मिस्टर बी जो है वो ब्लाइंड है। ठीक है, मिस्टर बी है ब्लाइंड, मिस्टर ए ब्लाइंड नहीं है। तो ये दोनों को ही चार हज़ार रुपये पर मंथ का अलाउंस मिल रहा है। मिस्टर ए के लिए जो टैक्सेबल होगा वो पूरे चार हज़ार रुपये टैक्सेबल होंगे। मिस्टर ए के लिए पूरे चार हज़ार रुपये टैक्सेबल होंगे, but mister B since blind है उनको ही एग्जम्पशन मिलेगा। तो कोई भी ब्लाइंड है, डेफ है, डम्ब है या किसी प्रकार के इनकी ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैपनेस है, मतलब कि हड्डियों में कोई इशू, कोई भी अगर इस प्रकार की उनकी डिसेबिलिटी है तो उस केस में इनको अपने ऑफिस से घर और घर से ऑफिस जाने में प्रॉब्लम आ सकती है। ब्लाइंड है, डेफ है, डम्ब है, कोई भी इस प्रकार की अगर प्रॉब्लम है तो उनको घर से ऑफिस और ऑफिस से घर आने में भी प्रॉब्लम होगी। तो गवर्नमेंट ने सिर्फ इस केस में जिस भी व्यक्ति में इस प्रकार के कोई डिसेबिलिटी है तो उनको सपोर्ट करने के लिए, उनको हेल्प करने के लिए गवर्नमेंट ने कहा कि अगर इन प्रकार के कोई प्रॉब्लम से कोई व्यक्ति परेशान कट, तो अगर व्यक्ति को इस प्रकार का कोई प्रॉब्लम है तो सिर्फ उनके लिए thirty two hundred per month exempt हो जाएगा। तो मिस्टर ए को तो पूरा चार हज़ार टैक्सेबल है, मिस्टर बी में इनको थर्टी टू हंड्रेड का एग्जेम्पशन मिलेगा और सिर्फ आठ सौ रुपये टैक्सेबल होंगे। ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट अलाउंस घर से ऑफिस, ऑफिस से घर के लिए जो अलाउंस मिल रहा है सबके लिए हंड्रेड परसेंट टैक्सेबल है। कोई ब्लाइंड है, डेफ है, डम्ब है, सिर्फ उनके लिए थर्टी टू हंड्रेड का एग्जेम्पशन पर मंथ अलाउ होता है। ठीक है, ये पॉइंट भी याद रखने जैसा है। वैसे ही अंडरग्राउंड अलाउंस किनको मिलता होगा? आपने देखा है shoot out at Wadala type movies, उनमें जो अंडरग्राउंड होते हैं उनको मिलता है क्या? नहीं, ये उनके लिए मिलता है जो अंडरग्राउंड माइंस के अंदर काम करते हैं। माइंस देखिए आपने, के जी एफ देखी होगी, वहाँ पे जो जिस भी माइंस के अंदर आपको एक जंगल टाइप एरिया के अंदर काफ़ी अंदर डिग करना पड़ता है माइल किस भी माइन में, वहाँ पर जो सैनिटेशन से लेकर जो भी पूरा एनवायरनमेंट अंदर क्लाइमेट रहता है बहुत ख़राब होता है, बहुत ज़्यादा सफोकेशन होता है, केमिकल्स होते हैं वहाँ पर, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, बहुत मुश्किल है माइन के अंदर सर्वाइव करना। तो अगर कोई एम्प्लॉय को माइन के अंदर कुछ काम करने के लिए भेजा गया है, उनको कोई अलाउंस अंडरग्राउंड अलाउंस मिलता है वहाँ पर अंडरग्राउंड माइन में काम करने के लिए, तो उनको आठ सौ रुपये पर मंथ तक उसके ऊपर टैक्स नहीं देना। अगेन बहुत छोटा अमाउंट है। कोई भी आर्म्ड फोर्सेस के एम्प्लॉय को, मेंबर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस यानी कि जनरली आर्मी वगैरह के जो सोल्जर्स होते हैं हमारे देश के, उनको अगर हाई एल्टीट्यूड एरिया में पोस्ट किया गया है, यानी कि जो बहुत ऊंचाइयों पे पोस्ट बनी होती है ना हमारे देश की सिक्योरिटी के लिए, वहाँ पर अगर उनको पोस्ट किया गया है तो उनको आ, उस जगह की जो एल्टीट्यूड है, जो हाइट है, उस हाइट के हिसाब से एग्जेम्पशन मिलेगा। अगर उस जगह की हाइट है जहाँ पे इनको पोस्ट किया गया है वो 9000 से 15000 फीट के बीच में है तो एक हज़ार साठ रुपये पर मंथ टैक्स फ्री है। और अगर किसी ऐसी जगह किसी आर्मी ऑफिसर को पोस्ट किया है जो 15000 फीट से ज़्यादा ऊपर है ग्राउंड से, तो उनको सोलह सौ रुपये पर मंथ तक टैक्स फ्री है। ठीक है, नौ हज़ार से पाँच पंद्रह हज़ार तक एक हज़ार साठ और पंद्रह हज़ार के ऊपर सोलह सौ रुपये पर मंथ टैक्स फ्री होता है।
और लास्ट है any special allowance in the nature of special compensatory highly active field area allowance. Again ये जितने भी आइलैंड ड्यूटी अलाउंस और जो भी आर्मी को मिलने वाले, किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिलने वाले, माइन में काम करने वाला कोई व्यक्ति, अब अगेन कोई एक्टिव फील्ड एरिया अलाउंस या फिर आइलैंड ड्यूटी अलाउंस। अब आर्मी ऑफिसर्स को बहुत अलग अलग जगहों पर जाना, पोस्टिंग करनी पड़ती है कई बार। आर्मी ऑफिसर्स हो गए, नेवी ऑफिसर्स हो गए, इनकी पोस्ट ऐसे जगहों पे बनी होती है जहाँ पर आम आदमी का सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। जैसा आपने देखा होगा जो सियाचिन है, जो कारगिल एरिया है, उसके अलावा जो अंडमान निकोबार आइलैंड्स है, लक्षद्वीप आइलैंड्स है, यहाँ पर भी इनकी पोस्टिंग्स होती है जहाँ पर एक आम आदमी का रहना बहुत मुश्किल है। तो उनको वहाँ पर अपना फैसिलिटीज़ मिले, वो अपना खर्चा निकाल पाए, उसके लिए उनको अलाउंसेस मिलते हैं। उसी सब के लिए इनको अलग अलग लिमिट दे रखी है कि ये वाला अलाउंस मिला तो उसके लिए इतने रुपए एग्जेम्प्ट हैं। कुछ इंपॉर्टेंट अलाउंसेस के नाम दे रखे हैं हमको, बट अगेन हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से अभी इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। आप एक बार गो थ्रू कर लो इनको और दो चार बार रीडिंग करोगे तो आपके माइंड में एक जनरल आइडिया बैठ जाएगा किस टाइप के अलाउंस में कितना एग्जेम्पशन है। ठीक है, जैसा आपको दिख रहे हैं कि आर्मी के अलाउंस हैं यहाँ पर से सारे थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन तीनों आर्मी को मिलने वाले, आर्मी के अलावा दूसरों को नहीं मिलेंगे। माइन में काम करने वाले एक ही पॉइंट है, आठ सौ रुपये पर मंथ। ट्रांसपोर्ट अलाउंस हमने देखा बत्तीस सौ रुपये ब्लाइंड डेफ डम एम्प्लॉयज़ को मिलते हैं। ये जो नाइन्थ नंबर है ये भी आर्मी का पॉइंट है। तो एक बार आप गो थ्रू कर लो, अभी आपको बिल्कुल इनको याद नहीं करना है। याद किनको करना है? Point number four, point five, six और टेन, इन चार को आपको अच्छे से याद करना है क्योंकि चार इंपॉर्टेंट है, इनके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत हैं। ठीक है, तो आप इन चार को अच्छे से याद कर लो और दो तीन रीडिंग लोगे सारे पॉइंट्स के तो आपको कई सारे अपने आप याद हो जाएंगे। ठीक है, तो ये अलग अलग लिमिट है, अलाउंस का नाम याद कर लेना और उनके जितने लिमिट है उनको दो चार बार गो थ्रू करोगे तो एक आध हफ्ते में याद हो जाएंगे। गुड, तो एक बार नाम रीड कर लेना और उनके लिमिट को दो चार बार गो थ्रू करोगे तो याद हो जाएंगे। सबसे ज़्यादा एम्फेसिस आपको देना है इन चार पे। ट्रांसपोर्ट सिस्टम के एम्प्लॉयज़ को मिलने वाला अलाउंस सेवेंटी परसेंट या ten thousand whichever is lower. दूसरा, चिल्ड्रन एजुकेशन सौ रुपये per month per child. Hostel allowance तीन सौ रुपये पर मंथ पर चाइल्ड। और घर से ऑफिस, ऑफिस से घर आने के लिए transport allowance non physically handicapped employee को मिलेगा hundred percent taxable. D deaf, blind, dumb इनमें से किसी भी व्यक्ति को मिलता है तो थर्टी टू हंड्रेड पर मंथ तक एग्जेम्प्ट है।
ठीक है, बाकी सब आप धीरे धीरे दो चार बार गो थ्रू करोगे तो आपको याद हो जाएंगे। ये चार सबसे इंपॉर्टेंट थे। ठीक है, तो इसी के साथ हमारे allowances खत्म होते हैं। आई होप आपको allowances क्लियर होंगे। एक बार आप रिवीजन करेंगे तो आपको ये धीरे धीरे करके जो पॉइंट्स है वो और उनकी लिमिट याद हो जाएगी। ठीक है, अगले lecture के अंदर हम रिटायरमेंट बेनिफिट स्टार्ट करेंगे, then perquisite relief under section 89 और हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, थैंक यू।